नमस्कार, स्वागत है आप सभी को हमारे इस वीडियो में। आज हम आपको बताएंगे झारखंड के जाने माने चहेता चेहरा जयराम महतो, झारखंड के युवाओं के दिल का धड़कन, स्टूडेंट के हीरो, युवा क्रांतिकारी जयराम महतो क्रांतिकारी के बारे में वीडियो शुरू से अंत तक जरूर बने रहे। जयराम महतो का जन्म स्थान। जयराम महतो उर्फ टाइगर जयराम महतो का जन्म पारसनाथ पहाड़ के बगल में एक खूबसूरत सा गांव मानटांड, तोपचाची, धनबाद जिले झारखंड में हुआ है। जयराम महतो का बचपन भी मानटांड, तोपचाची, धनबाद में हुआ है। यहीं से इन्होंने अपना शुरुआती शिक्षा प्राप्त किए हैं और अपना बचपन भी पारसनाथ जैसे खूबसूरत पहाड़ के बीच में गुजारे हैं। जयराम महतो का जन्म। जयराम महतो उर्फ टाइगर जयराम महतो का जन्म 27 सितंबर उन्नीस सौ चौरानवे को मानटांड, तोपचाची, धनबाद में हुआ है। जयराम महतो का पढ़ाई। टाइगर जयराम महतो का शुरुआती शिक्षा उनके खूबसूरत गांव मानटांड, तोपचाची, धनबाद से हुआ है और आगे की पढ़ाई इन्होंने P dot K Roy memorial college Dhanbad से इन्होंने एम ए से इंग्लिश ऑनर किए हुए हैं। इसके बाद इन्होंने पीएचडी इंग्लिश की पढ़ाई विनोद बिहारी महतो यूनिवर्सिटी से किए हुआ है। टाइगर जयराम महतो अपने छोटे से गांव के सबसे ज्यादा पढ़े लिखे हैं, क्योंकि मानटांड जंगलों के बीच में एक छोटा सा गांव है जहां पर अक्सर हर चीज की कमी है, जैसे पढ़ाई, रोड, नाला, घर इत्यादि। उस गांव के ज्यादातर लोग बेरोजगार हैं और जंगलों से ही अपना भरण पोषण करते हैं। जयराम महतो भी उन्हीं जंगलों में पढ़े लिखे हैं। अब आप खुद सोचिए कि जिस गांव में न ठीक से बिजली हो, ना स्कूल हो, ना रोड हो, वह से निकल के यह लड़का आज पीएचडी इंग्लिश में विनोद बिहारी महतो यूनिवर्सिटी से कर रहे हैं। जयराम महतो के परिवार में अब कुल खुद मिला के चार लोग हैं। उनके माताजी, दादाजी और एक छोटा भाई है। जयराम महतो के पिताजी एक आंदोलनकारी थे जो झारखंड के आंदोलन में अपना जान गंवा बैठे। जब जयराम महतो पैदा भी नहीं लिए थे तब उनके पिताजी मृत्यु हो गया है था एक आंदोलन में। जयराम महतो के पिताजी एक आंदोलनकारी तथा देशभक्त थे। आज उसी के रास्ते में खुद जयराम महतो है। जयराम महतो के छोटा भाई खेती बरी करते हैं। जयराम महतो के माताजी को झारखंड सरकार की ओर से तीन हजार मासिक महीना मिलता है तथा एक बूढ़ी दादी है। आज खुद जयराम महतो झारखंड के लोगों के अधिकार के लिए लड़ रहे हैं, जैसे इनके पिताजी झारखंड के लिए लड़ रहे थे। जयराम महतो का नाम टाइगर कैसे पड़ा?
बचपन में जयराम महतो को क्रिकेट खेलने का बहुत शौक था। उन्हें क्रिकेट खेलने में बहुत मजा आता था। जब वह क्रिकेट के मैदान में होते थे तो पूरे तन मन धन लगाकर क्रिकेट खेलते थे। जयराम महतो अपने एरिया के सबसे अच्छे फील्डर हुआ करते थे। कैच थे ऐसे लपकते थे जैसा युवराज सिंह हो, इसीलिए जयराम महतो को लोग टाइगर के नाम से पुकारने लगे क्योंकि टाइगर की तरह लपके कैच पकड़ते थे। जयराम महतो कौन है और इतना फेमस कैसे हुए? जयराम महतो एक आम आदमी की तरह ही है, जिनका जन्म मानटांड, तोपचाची, धनबाद में हुआ है, जो झारखंड के लोगों के हक और अधिकार के लिए सरकार से लड़ चुके हैं। जयराम महतो ने इंग्लिश में पीएचडी किए हुए हैं। जयराम महतो अक्सर स्टूडेंट के लिए आंदोलन करते रहते हैं। झारखंड सरकार ने झारखंड के में बाहरी भाषा को जगह दे दिया और यहाँ के लोकल भाषा को जगह नहीं दिया, जैसे भोजपुरी, मगही इत्यादि वगैरह को झारखंड के जेएसएससी एग्जाम में शामिल कर दिया गया था। और आपको तो पता ही है कि जयराम महतो शुरू से ही स्टूडेंट के लिए आंदोलन करते रहे हैं, इसीलिए इस बार और जोरों शोरों से आंदोलन शुरू किया। रातों रात झारखंड के युवाओं के दिलों में राज करने लगे। धीरे धीरे जयराम महतो का पॉपुलैरिटी इतना ज्यादा हुआ कि लोग जयराम महतो को पूरा झारखंड के लोग जानने लगे और मीटिंग में बुलाने लगे। और इस तरह से जयराम महतो झारखंड बच्चों, युवाओं और बूढ़ों के दिलों में राज करने लगे। 18 जून 2023 को धनबाद जिले के बलियापुर हवाई पट्टी मैदान में आयोजित सम्मेलन में जयराम महतो ने एक नई पार्टी का गठन किया, जिसका नाम उन्होंने झारखंडी भाषा खतियान संघर्ष समिति जेबीकेएसएस रखा। इस पार्टी का चुनाव चिन्ह टाइगर है। इस पार्टी के प्रथम अध्यक्ष के रूप में जयराम महतो ने पदभार संभाला। पार्टी के गठन के दौरान जयराम महतो ने साफ शब्दों में कहा था कि उनकी पार्टी आगामी 2024 के लोकसभा और विधानसभा चुनाव में सभी सीटों पर चुनाव लड़ेगी। उनकी पार्टी का एकमात्र लक्ष्य 1932 के खतियान को पूरे झारखंड में लागू करना होगा। हालांकि एक तरफ कुर्मी कुर्मी समुदाय आदिवासी सूची में सूचीबद्ध करने की आंदोलन कर रहे हैं, जो खुद जयराम महतो कुर्मी समुदाय से आते हैं। ऐसे में जेबीकेएसएस पार्टी को झारखंड में आदिवासी समुदाय की तरफ से बहुत बड़ा नुकसान होगी। दोस्तों, यह हमारी जानकारी आप सबको कैसी लगी, उम्मीद करते हैं अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। ऐसा ही मज़ेदार ऐतिहासिक सुनने और समझने के लिए धन्यवाद।